जय सूर्य भगवान, जय छठी मैया। तो दोस्तों अभी मैं हूँ देव में और ये सूर्य कुंड में मैं हूँ, इस तालाब के पास हूँ। इस तालाब के क्या खासियत है मैं इसके बारे में आज आपको दोस्तों मैं बताने जा रहा हूँ। इस तालाब के पीछे भी एक कहानी है जिसको मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा और इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों इस तालाब में नहाने से बहुत सारा रोग भी ठीक हो जाता है, ऐसा माना जाता है, लोगों का कहना है। क्या लोगों को क्या फ़ायदा है, यहाँ क्यों अर्घ दिया जाता है, आज इसके बारे में हम आपको डिटेल बताएंगे। और बहुत सारे ऐसे जो रोग हैं इस तालाब में, इस सरोवर में नहाने से बिल्कुल समाप्त हो जाता है। दोस्तों इसके पीछे भी एक कहानी है। राजा थे जिनका नाम था आयल। आयल एक राजा थे। वो क्या हुआ कि शिकार करने के लिए निकल चुके थे अपने राज से और वो घूमते घूमते इस नगरी में आ चुके थे देव में। जब यहाँ पर आए तो काफ़ी भी थकान हो चुका था, काफ़ी वो और थक चुके थे वो और काफ़ी उनको भूख लगे थे, मगर इस जंगल वीरान में कोई भी चीज़ उनको खाने के लिए नहीं नज़र आ रहा था दोस्तों। तब वहाँ पर यही तालाब जो है से नज़र आया और ये तालाब उस समय बहुत ही गंदा था। तो आयल जो थे, आयल जो राजा थे, उनको एक ऋषि ने श्राप दिया था श्वेत कुष्ठ रोग का, जो उनका शरीर जो था बिल्कुल उजला हो गया था। तो राजा जब यहाँ पर आराम करने लगे, विश्राम करने लग रहे थे, तो उससे सोचे कि मुझे खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा है, तो उन्होंने इस तालाब में, इस सरोवर में पानी पीने के लिए स्टार्टिंग किए। जब वो पानी पिए तो उनकी छींटे जहाँ जहाँ पड़ रहे थे वहाँ वहाँ जो कुष्ठ जो रोग थे वो धीरे धीरे सही हो रहा था, यानी बिल्कुल प्लेन हो गया, बिल्कुल पहले जैसा उनको दिखाई देने लगा स्किन को। दोस्तों वो बहुत ही खुश हुए और वो क्या हुए कि इस पूरे गंदे हुए तालाब में, इस सरोवर में डुबकी मार दिए। उन्होंने आओ न ताव देखे और अंदर की ओर डुबकी मारे और पूरा कदई में लेट गए। और जैसे ही कदई से बाहर निकले वैसे इनका शरीर जो था कुष्ठ रोग से बिल्कुल मुक्त हो चुका था, बिल्कुल वो निरोग हो चुके थे। फिर उन्होंने सोचा कि मैं रात को कहाँ जाऊँगा, तो वो इसी स्थान पर विश्राम करने लगे, आराम करने लगे। तो उसी समय इसी तालाब में भगवान सूर्य का यहाँ पर एक मूर्ति दिखाई दिया। तो उन्होंने सोचे कि इस मूर्ति को, यानी आपको हम वीडियो में दिखाए थे आपको सूर्य भगवान का, यानी आप सूर्य भगवान का देख सकते हैं कि इस मूर्ति को यहाँ पर निर्माण कर दिए, जो बहुत ही भयंकर रूप ले लिया, जो ये पूरे विश्व में फैल गया महान छठ पूजा के नाम से। दोस्तों यहाँ एक और कहानी है।
कि जब औरंगजेब जो था सारे हिंदू के मंदिर जहाँ जहाँ थे उसको तोड़ना स्टार्टिंग कर दिया था दोस्तों। जब वो देव में आया तो यहाँ सूर्य भगवान का जब मंदिर देखा, इसको भी तोड़ने की कोशिश करने लगा दोस्तों। तो यहाँ के लोग थे, उन्होंने कहा कि इस मंदिर को मत तोड़िए क्योंकि यह मंदिर वो लोगों को बहुत ही आस्था है। औरंगजेब ने कहा कि मैं एक शर्त है मेरे साथ, यानी आपके साथ, कि मंदिर को मैं नहीं तोड़ूंगा। अगर आपके भगवान में शक्ति है तो पूरब का जो दरवाज़ा है प्रवेश द्वार, वो पश्चिम से प्रवेश द्वार हो जाए, प्रवेश द्वार हो जाए। औरंगजेब ने कहा कि ठीक है, ये शर्त को लोगों को सामने रखा गया, यहाँ के लोगों को बीच में, और यहाँ के लोग ने बताया और फिर औरंगजेब ने मान लिया और बोला कि जब ऐसा हो जाएगा तो मैं नतमस्तक करके यहाँ से मैं चला जाऊँगा और मंदिर को नहीं तोड़ूंगा। जब सुबह हुआ तो कुछ लोग औरंगजेब को बोले कि मंदिर जो है पूरब से पश्चिम की ओर दरवाज़ा कर दिया गया। जब औरंगजेब जब देखा तो वह ताजुब हो गया और नतमस्तक करके यहाँ से वो चला गया और इस प्राचीन मंदिर को नहीं तोड़ा, जो आज पूरे विश्व में विख्यात है छठ पूजा के नाम पर। दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिएगा। और बहुत ऐसे ऐतिहासिक कुछ धर्म से संबंधित वीडियो हैं, जो कहानी है, जो आप लोग को बताया गया होगा, सुने गए होंगे। मैं भी एक उसमें से एक कहानी आपको सुनाया हूं दोस्तों। तो चलिए इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर जब मैं जब मैं सारी चीज़ें यहाँ पर बता रहा था तो एक सज्जन है, आपका नाम क्या हुआ?
बिंदेश्वरी सिंह।
तो इन्होंने बोले कि हम जो आपने बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। क्या हमने जो भी चीज़ बताया वो सही था या गलत था?
हाँ एकदम सही बिल्कुल बता रहे हैं हम लोग पढ़े हैं अथी में उसके मुताबिक आप सही बोल रहे हैं।
हम्म हम्म।
हाँ।
यानी मेरा कहा हुआ सच है।
हाँ सच है।
ऐसे बहुत सारे ऐतिहासिक और पुराने जमाने के अनुसार हैं कहानी।
हाँ ये तो है ही है लेकिन ये चीज़ सही बोले हैं आप।
और दोस्तों और एक चीज़ और मैं बता दूं कि यह मंदिर जो सूर्य मंदिर है, और इस जगह पर त्रेता युग जब समाप्त हुआ था उसी समय भगवान सूर्य का देव में यह मंदिर बनाया गया था दोस्तों। ये भी आप सही है?
हाँ हाँ सही है ये सब सही है बात।
सही है ना?
हाँ हाँ सही बात।
है गाइस मेरे पापा को चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें।